मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, आज के स्पेशल वीडियो में मैं आप लोगों को पाँच सितंबर के फर्स्ट एवं सेकंड शिफ्ट के कंप्लीट अपडेट देने वाला हूँ कि पाँच सितंबर के फर्स्ट एवं सेकंड शिफ्ट के काउंसलिंग के बाद अभी भी किस कैटेगरी के लिए कौन-कौन से ब्रांच में अभी भी सीटें खाली हैं, गर्ल्स के लिए कितने सीटें खाली हैं किस-किस ब्रांच में, इसके अलावा एससी और एसटी के लिए कितने सीटें खाली हैं, जनरल ओबीसी के लिए कौन-कौन से ब्रांच में अभी भी सीटें खाली हैं और ईडब्ल्यूएस में किस-किस ब्रांच में अभी भी सीटें खाली हैं। कंप्लीट अपडेट डियर स्टूडेंट मैं आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको कंप्लीटली पता चल सके कि किस किस ब्रांच में किस कैटेगरी के लिए अभी भी सीटें खाली हैं। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हम बात करते हैं गर्ल्स के लिए। तो डियर स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं, गर्ल्स के लिए सबसे सुनहरा अवसर है, क्योंकि गर्ल्स में डियर स्टूडेंट इलेक्ट्रिकल और सिविल को छोड़कर मैक्सिमम ब्रांचों में अभी भी सीटें खाली हैं। जैसे आपका पावर प्लांट में अभी भी सीटें खाली हैं। इसके अलावा डियर स्टूडेंट आपका ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में भी सीटें खाली हैं, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में भी सीटें खाली हैं, रेफ्रिजरेशन से एयर कंडीशनिंग में भी सीटें खाली हैं, टूल इंजीनियरिंग में भी अभी सीटें खाली हैं, ट्यूबवेल में भी अभी सीटें खाली हैं, इंस्ट्रूमेंट कंट्रोल में भी अभी भी सीटें खाली हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स और प्लास्टिक में अभी भी सीटें खाली हैं। यानी कि गर्ल्स के लिए टोटल नौ ब्रांच में अभी भी सीटें खाली हैं। इस नौ ब्रांच में एडमिशन आप ले सकते हैं। डियर स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं, जो सीटों की संख्या है इस नौ ब्रांच में आपका आठ से दस सीटें हैं, यानी कि प्रत्येक ब्रांच में अभी भी आठ से दस सीटों पर एडमिशन होना बाकी है। तो इस तरीके से प्रत्येक ब्रांच में आठ से दस सीटें अभी भी खाली हैं गर्ल्स के लिए। इसके बाद बात करते हैं S C S T student के लिए। तो S C S T student के लिए भी अच्छा खासा मौका है, जिसमें पावर प्लांट में अभी भी सीटें खाली हैं, ऑटोमोबाइल में भी अभी भी सीटें खाली हैं, प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में अभी भी सीटें खाली हैं, रेफ्रिजरेशन से एयर कंडीशनिंग में भी सीटें खाली हैं, टूल इंजीनियरिंग में भी सीटें खाली हैं, ट्यूबवेल इंजीनियरिंग में भी सीटें खाली हैं, इंस्ट्रूमेंट और कंट्रोल में भी सीटें खाली हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स में भी सीटें खाली हैं। बात करें सीटों की संख्या कितनी है, तो एससी और एसटी स्टूडेंट के लिए जो सीटों की संख्या है वह आपका किसी में छः है, किसी में आठ है और किसी में दस है। तो इस तरीके से एससी और एसटी स्टूडेंट भी इन आठों ब्रांच में एडमिशन ले सकते हैं, जिनका काउंसलिंग आठ तारीख को है या नौ तारीख को है या बारह तारीख को है। तो ध्यान से इन ब्रांचों को आप देख करके जाइएगा। इन ब्रांचों में एससी और एसटी स्टूडेंट के लिए अभी भी सीटें खाली हैं। इसके अलावा डियर स्टूडेंट हम बात करें जनरल और ओबीसी के लिए, तो जनरल और ओबीसी के लिए केवल और केवल एक ही सीट खाली है, वो आपका है प्लास्टिक टेक्नोलॉजी, यानी कि जनरल और ओबीसी का स्टूडेंट केवल और केवल प्लास्टिक टेक्नोलॉजी से अभी एडमिशन ले सकता है। इसके अलावा सारे ब्रांचों की सीटें पूरी तरह से फुल हो चुकी है। तो डियर स्टूडेंट, जो भी जनरल और ओबीसी के स्टूडेंट हैं, यदि प्लास्टिक टेक्नोलॉजी से एडमिशन लेना चाहते हैं तो ही वे काउंसलिंग कराने जाएं अपकमिंग डेज में। यदि आपको प्लास्टिक टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए तो आपको काउंसलिंग कराने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जनरल और ओबीसी के लिए केवल और केवल प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में सीटें खाली हैं। इसके अलावा किसी भी ब्रांच में कोई सीट खाली नहीं है। ईडब्ल्यूएस स्टूडेंट की बात करें तो रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग में सीटें हैं, टूल इंजीनियरिंग में भी सीटें हैं, ट्यूबवेल इंजीनियरिंग में भी सीटें हैं, इंस्ट्रूमेंट एंड कंट्रोल में भी सीटें हैं और प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में भी सीटें हैं। ये आपका प्लास्टिक है, प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में भी सीटें हैं। तो इस तरीके से डियर स्टूडेंट ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट है इन पांच ब्रांचों में अभी भी एडमिशन ले सकते हैं। तो इस तरीके से डियर स्टूडेंट आपको पाँच तारीख के फर्स्ट एवं सेकंड शिफ्ट का कंप्लीट अपडेट मिल गया होगा कि किस ब्रांच में किस कैटेगरी के लिए अभी भी सीटें खाली हैं। तो डियर स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।